आज हम पढ़ेंगे non conventional source of energy के बारे में, जिसे हम बोलते हैं renewable source of energy, hydroelectric energy आज का हमारा टॉपिक है। देखिए हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है? अगर हम बिजली प्रोड्यूस कर रहे हैं, अगर हम इलेक्ट्रिसिटी करंट प्रोड्यूस कर रहे हैं by using the energy of water, उसी को हम बोलते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। क्या बोलते हैं? हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी या हाइड्रो इलेक्ट्रिक energyHydro का मतलब होता है वाटर। तो अगर हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं with the help of water, तो उसी को हम बोलते हैं हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। तो the electricity produced by using the energy of falling water is hydro electricity. अब ये हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी कैसे ऑब्टेन्ड होती है, कैसे प्रोड्यूस्ड होती है, इसे जानने के लिए हमें पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा हाइड्रो पावर प्लांट के बारे में। तो देखिए क्या है हाइड्रो पावर प्लांट, इसकी वर्किंग को समझते हैं सबसे पहले सिंपल तरीके से। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक रिजर्वेयर बना लेते हैं, एक डैम कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं, ठीक है। जब हम एक डैम कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं तो बीच में से, उस डैम के बीच में से क्या होता है, एक इस तरह से, अ, टनल पास होती है, एक होल पास हो जाता है इस तरह से, जिसमें से पानी फ्लो कर सके, ठीक है। अब ये क्या होता है, ये इस तरह से, अ, स्लोपी सरफेस में सीधे इस, अ, जहाँ पे खत्म होता है, यहाँ पे हम लगा देते हैं टरबाइन। क्या लगाते हैं? टरबाइन। अब टरबाइन के आगे की कहानी आपको पता है, टरबाइन से क्या कनेक्टेड होगा? शाफ्ट, और शाफ्ट से क्या कनेक्टेड होगा? जनरेटर, और जनरेटर क्या प्रोड्यूस करेगा? इलेक्ट्रिसिटी। तो हमारा मेन काम है टरबाइन को रोटेट करना। चाहे हम कोई भी पावर प्लांट पढ़ेंगे इस चैप्टर में, कोई भी पावर प्लांट पढ़ें, हमारा मेन काम है टरबाइन को रोटेट करना, बिकॉज इसके बाद की कहानी सब में सेम है। टरबाइन रोटेट करेगी, शाफ्ट रोटेट करेगा, शाफ्ट रोटेट करेगा तो जनरेटर ड्राइव होगा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा। अब टरबाइन को रोटेट करने के तरीके अलग हैं। तो अगर हम हाइड्रो पावर प्लांट के बारे में बात करें तो हम क्या करते हैं कि यहाँ पे जैसे बहुत सारा डैम कंस्ट्रक्ट कर लिया, बहुत सारा रिजर्वेयर बना दिया, पानी इकट्ठा कर दिया, तो अब जब ये पानी इस पे प्रेशर लगाना शुरू करेगा इस वॉल पे, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से शटर खोल देंगे, और जैसे ही ये शटर खुलेगा, पानी पूरे प्रेशर के साथ, पानी की एक जेट जो है वो पूरे प्रेशर के साथ जो होगी वो किस पे पड़ेगी? टरबाइन पे पड़ेगी, और उसकी वजह से टरबाइन क्या करेगी? रोटेट करेगी, और टरबाइन जब रोटेट करेगी तो शाफ्ट रोटेट करेगा, और शाफ्ट जब रोटेट करेगा तो जनरेटर ड्राइव हो जाएगा, और वो क्या करेगा? इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना शुरू कर देगा। क्लियर हुआ? तो अगर इसे एक बार देख लेते हैं, लिखना कैसे इसको, कि a dam is constructed which has a lot of potential energy, then the sliding gates at half of the height of dam, ये जो गेट होता है लगभग हाइट, हाफ हाइट पे होता है, are opened to allow some of the stored water to escape. तो इससे हम क्या करते हैं, कुछ पानी को हम बहने की परमिशन दे देते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि ये पानी जो है एक पाइप के थ्रू डायरेक्ट किस पे पड़ता है? टरबाइन पे पड़ता है। तो this water is taken through pipe P to the turbine T installed at the bottom of the dam, full stop. A high pressure jet of fast flowing water pushed on the blades of turbine. तो इसकी वजह से क्या होता है कि जो बहुत पूरी प्रेशर वाली जेट है वाटर की, है सीधे किस पर पड़ती है? टरबाइन पे पड़ती है कि एक फोर्स के साथ जो टरबाइन को क्या करती है? रोटेट करती है, ठीक है। To the blades of turbine with a force and makes the turbine rotate rapidly. The turbine is connected to generator through its shaft S. When turbine rotate, its shaft also rotate and drives the generator and the generator produces electricity. तो ये कहानी है हमारी HydroPowerPlant की। आपको समझ में आ गया होगा HydroPowerPlant कैसे वर्क करता है। अब आप इसकी जो वर्किंग है वो अपने आप से अच्छे से लिख सकते हैं, इसको भी नोट कर सकते हैं, सिंपल भाषा में ही लिखी हुई है ये भी। अगर एडवांटेज की बात करें, हर पावर प्लांट की अपनी एडवांटेज है और अपनी डिसएडवांटेज है। अगर हम खुद सोचें तो खुद भी हम इसकी एडवांटेज डिसएडवांटेज लिख सकते हैं। तो कुछ मैं बता देता हूँ एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या होती हैं। तो HydroPowerPlant की पहले एडवांटेज के बारे में बात करते हैं। तो पहली एडवांटेज ये है इसकी कि ये किसी तरह का कोई पॉल्यूशन क्रिएट नहीं कर रहा है, ना तो इसमें हम कोई फ्यूल बर्न कर रहे हैं जो पॉल्यूशन क्रिएट होगा, तो किसी तरह का कोई इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन इसमें देखने के लिए नहीं मिलता है। Second, it will never get exhausted, ये कभी खत्म नहीं होगा, ना तो कभी पानी खत्म होगा उस डैम में, ना ही ये पावर प्लांट कभी वर्क करना बंद करेगा। लेकिन अगर हम फॉसिल फ्यूल से, जैसे थर्मल पावर प्लांट है, वो अगर फॉसिल फ्यूल हमारे पास खत्म हो गए, जो कि होने वाले हैं, तो खत्म हो गए तो वो प्लांट क्या करेगा, वर्क करना बंद कर देगा। जब फॉसिल फ्यूल्स ही नहीं है तो फिर वो वर्क कैसे करेगा। लेकिन यहाँ पे तो वाटर कंटिन्यूसली फ्लो होगा ना, तो उसकी वजह से क्या होगा कि ये कभी भी एग्जॉस्ट नहीं होगा, ये तरीका बिजली बनाने का, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का। और थर्ड एडवांटेज हम इसकी ये भी बोल सकते हैं कि construction of dams help in controlling flood. जैसे हम उसी जगह पे तो डैम कंस्ट्रक्ट करेंगे जहाँ पे पानी अवेलेबल है। अब हम ऐसी जगह तो डैम कंस्ट्रक्ट नहीं करेंगे जहाँ पे पानी कम अवेलेबल है, खत्म होने वाला होगा। तो जहाँ पे पानी अवेलेबल है तो वहाँ पे फ्लड होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उस फ्लड को कंट्रोल कर, कर सकते हैं हम कैसे, by the with the help of constructing dams. लेकिन इसकी बहुत सारी डिसएडवांटेजेस भी हैं। डिसएडवांटेज क्या है कि अगर हमें डैम कंस्ट्रक्ट करना है तो इसके लिए इकोसिस्टम डिस्ट्रॉय होता है, ठीक है। इकोसिस्टम क्या होता है, डिस्ट्रॉय होता है। साथ ही साथ अगर हमें डैम बनाना है तो हमें बहुत सारा एग्रीकल्चरल लैंड रिक्वायर्ड होता है, ठीक है। और जब डैम बनाएँगे तो उस एरिया में जितने भी प्लांट्स और ट्रीज हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाएँगे। और बहुत से लोगों को डैम जहाँ पे बनेगा उसके आसपास के गांव या उसके आसपास जो भी आ, लोग रहते हैं उनको वहाँ से मूव करना पड़ेगा, because dam के आसपास इतनी ज़्यादा लोग नहीं रह सकते। तो many people are rendered homeless. तो ये सब कुछ इसकी डिसएडवांटेज है, एडवांटेज है। HydroPowerPlant कैसे वर्क करता है, पूरी कोशिश की कि आपको सिंपल तरीके से समझ में आ जाए HydroPowerPlant कैसे वर्क करता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें वीडियो को, शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में। एंड अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेड बटन दबाकर।